दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे डीक अथलोन की निवली लॉंच MTB ST120 को डीक अथलोन ने ये बाइक रिसेंटली में 2021 में लॉंच की है इस वीडियो में हम जानेंगे ST120 के फीचर्स के बारे में और इसकी डिटेल स्पेसिफिकेशन को डिसकस करेंगे So friends, welcome to my channel अगर आप ये वीडियो फर्स टाइम देख रहे हैं तो please subscribe my channel to get latest cycling related videos So दोस्तो स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो और देखते हैं ST120 की details के बारे में दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं इस cycle के frame की ST120 का comfort geometry frame डिजाइन किया गया है अच्छी maneuvering के लिए और इस cycle का all aluminum frame इसको काफी हलका बना देता है और इसके कारण overall ये cycle काफी हलकी हो जाती है इसके top tube का slope आपको अच्छी right position प्रोवाइड करता है और slant frame डिजाइन होने के कारण ये bike unisex बन जाती है और various height range के riders इसे आसानी से use कर सकते हैं ST120 में आपको extra short से लेके extra large तक के frame sizes मिलते हैं जो की suitable है 4.5 feet से लेके 6.5 feet के riders के लिए दोस्तों बात करते हैं इस cycle के front suspension की suspension किसी भी MTV bike के लिए काफी important component होता है और यहाँ पे आपको मिलता है mechanical coil spring type का front suspension इस suspension की travel length around 80 mm की है जो off-road में आपको अच्छी performance देती है ST120 के यह suspension आपको weight adjusters के साथ मिलते हैं जिसे आप 55 kg to 105 kg तक adjust कर सकते हैं गाइज अब बात करते हैं इस cycle के handlebars की Rock Rider ST120 में मिलता है आपको steel का 640 mm का handlebar 640 mm wide होने के कारण off-road में आपको better control मिलता है अगर यहाँ आपको 680 mm के handlebars मिलते हैं तो off-road में और अच्छा control मिल सकता था दोस्तों यहाँ आपको मिलती है between sports की soft touch grips इस cycle में यहाँ पे आपको 90 mm के strength मिलते हैं जो proper right position के लिए 10 degree पे set हैं गाइज आप देखते हैं इस cycle के brakes and brake levers ST120 के यह black aluminium brake levers काफी premium and strong लग रहे हैं यह brake levers काफी easy to use हैं और आप just two fingers की help से इसे use कर सकते हैं ब्रेकिंग के लिए ST20 में आपको front में और rear में tractor के TKD68 disc brakes मिलते हैं जो कि आते हैं 160 mm rotor disc के साथ Friends देखते हैं इस cycle के drive train को यह cycle आपको 1 into 9 speed drive train के साथ मिलती है rear gear को shift करने के लिए आपको micro shift के easy fire shifters मिलते हैं Guys जैसा कि मैंने बताया कि ST120 1 into 9 speed की cycle है इसी लिए handle bar पे आपको केवल rear shifting के लिए shifters मिलते हैं Front में आपको single speed 32 teeth challenge मिलती है अब बात करते हैं इसके rear gear assembly की तो rear में आपको micro shift के 1 into 9 speed cassette मिलता है जो की equipped है micro shift के M46 derailers के साथ इसकी shifting काफी smooth है और 1 is to 9 speed होने के काण इसकी shifting भी काफी आसान हो जाती है दोस्तों बात करते हैं ST120 के wheels and tires के बारे में ST120 में मिलता है आपको 27.5 inch का double wall aluminum rim 28 spokes के साथ ये काफी light, stiff and durable है दोस्तों यहाँ पे आपको मिलता है between के all terrain dry tires जिसकी dimensions है 27.5 into 2 inch इस MTV tire के side lugs आपको turning के दोरान अच्छा traction provide करते हैं ये tires city rights and off-roading दोनों में ही optimum performance देते हैं गाइस अब देखते हैं इस cycle के saddle and seat post को दोस्तों यहाँ आपको hammock shape का ergo fit and comfortable seat post मिलता है जो की long ride में काफी useful होता है यहाँ पर ये saddle आपको quick release feature के साथ मिलती है और इसे आप बड़ी ही आसानी से rider की height के हिसाब से adjust कर सकते हैं दोस्तों बात करते हैं इसके quick release feature की ST120 में आपको front में और rear में दोनों wheels में quick release feature मिलता है जिसे आप transportation के लिए या ride के दौरान puncher को repair करने के लिए use कर सकते हैं तब बात करते हैं सबसे important aspect की जो की है price दोस्तों यह cycle आपको decathlon stores में और decathlon की website पे 23,999 में मिल जाएगी दोस्तों बढ़ते हैं हमारी final segment की तरफ जो की है verdict and conclusion ST120 rock rider की mid range की series में ST120 और ST520 के बीच की cycle है यह cycle आपको मिलती है 1 into 9 speed gear combination के साथ और frame and fox पे आपको decathlon की तरफ से lifetime warranty मिलती है price range की हिसाब से major component की quality काफी अच्छी लग रही है अगर आपका purpose है city ride with minor off-roading तो यह cycle आपके लिए अच्छा option हो सकती है so guys please comment करके मुझे बताईए कि यह cycle आपको कैसी लगी और ऐसी ही latest cycling related videos के लिए please subscribe my channel so friends stay safe keep pedaling thanks for watching this video guys thank you